Hello and नमस्ते guys, welcome to my channel. और कैसे हो आप सब? I hope कि आप सब अच्छे होंगे। तो गाइस मैं आज आपके लिए लाया हूँ chapter five justfriends का। तो फ्रेंड्स I hope कि आप मेरी वीडियो देख रहे हो। तो फ्रेंड्स चलिए स्टार्ट करते हैं आज अपना chapter five. तो फ्रेंड्स जैसे आपने पिछले चैप्टर में देखा था कि कैसे जब इशिता वहां से चली जाती है उससे बात करने के बाद वो कैसे हैरान रह जाता है, बहुत चक्का रह जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, अब हम इसके आगे की देखते हैं कि आगे क्या होता है। ठीक है फ्रेंड्स, जिसका अगला चैप्टर है chapter five. फ्रेंड्स ऑडी में जहां उनका प्रोग्राम हो रहा होता है, इंडियन हैबिटेट सेंटर के ऑडी में जहां उनका प्रोग्राम हो रहा होता है, सारे लोग बैठे होते हैं, सब अपने मॉडल को रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, थोड़े टाइम बाद उनकी मीटिंग खत्म हो जाती है। उनका डायरेक्टर कह देता है मीटिंग खत्म। ठीक है, और सब ऑडी से बाहर चले जाते हैं। आर्यन इशिता को गेट के पास खड़ा देखता है। आर्यन इशिता को ऑडिटोरियम के गेट के पास खड़ा देखता है। फिर वो पीछे से उसके कान में जाकर बोलता है जे टाइम। पीछे से उसके कान में जाकर बोलता है जे टाइम। फ्रेंड्स इस वर्ड का मीनिंग मैं आपको बाद में बताऊंगा कि इस जे टाइम जो उसने उसके कान में बोला है इसका मीनिंग है क्या इसका। ठीक है, फिर वे अपनी भाषा में बोलती है एक्सक्यूज मोआ। वो अपनी भाषा में से बोलते हैं एक्सक्यूज मोआ, इसका मतलब एक्सक्यूज मी। फिर वे दोनों आपस में बात करने लगते हैं। फिर बाद में वो चली जाती है और वो उसके साथ चलने लगता है। थोड़ी देर बात करते हैं, फिर वो चली जाती है, फिर वो उसके पीछे भागने लगता है। ठीक है, और वो दोनों रिसेप्शन एरिया तक पहुंच जाते हैं। आर्यन इशिता को कहता है प्लीज एक्सेप्ट my greetings. ठीक है, जो मेरी ग्रीटिंग्स आप स्वीकार कीजिए, पर वो नहीं करती। बाद में वो उसे जे तामी का मतलब बताता है जो उसने उसे कान में बोला था। जे तामी का मतलब होता है I love you. वो हंसती है और कहती है ये तरकीब काफी पुरानी है। ठीक है, और वो फ्लर्ट करना कंटिन्यू रखता है। ठीक है, पर वो उसे ये जताता है कि मैं नर्वस हो रहा हूं ताकि उसे ये ना लगे कि मैं फ्लर्टिंग कर रहा हूं। ठीक है, उसे ये जताता है, वो उससे वो झूठ बोल रहा है, नर्वस हो रहा हूं। ठीक है, उसे लगे। ठीक है, तो आर्यन उससे पूछता है कि तुम कहाँ से हो। आर्यन उससे पूछता है तुम कहाँ से हो। वो बताती है कि मैं सिंगापुर से हूँ। आर्यन उसके साथ फ्लर्ट करता जा रहा होता है और फिर तभी इशिता कहती है कि मैं अपने दोस्तों के पास जा रही हूँ। ठीक है, वो उससे कहते हैं कि यार अब मुझे जाना है, मुझे अब जाने दो दोस्तों के पास। फिर वो उसके बात करता है तो वह कहती है फिर जब वो उससे जाके बात करता है तो वो उसे कहती है कि मुझे चीज़ी लोग और फ्लर्ट करने वाले लड़के नापसंद है, मुझे पसंद नहीं है बिल्कुल भी। तभी उसका दिल टूट जाता है, मतलब इनडायरेक्टली उसने उसे रिजेक्ट कर दिया कि मुझे उससे फ्रेंडशिप नहीं करनी। तो बोझा उससे पूछती है कि तुम कहाँ थे, तो वह झूठ बोलता है कि वह यहाँ वहाँ घूम रहा था। ठीक है, जब उनका लंच होता है, जब उनका बाद में लंच होता है तो बोझा उससे पूछते है कि तुम कहाँ थे, वो बोलते हैं कि मैं यहाँ वहाँ घूम रहा था। बाद में बोझा और आर्यन इशिता के बारे में बात करते हैं। ठीक है, फिर वो दोनों इशिता के बारे में बात करने लगते हैं दोनों, कि वो उसके बारे में पूछती है। ठीक है, पर वो बात बताना चाह नहीं रहा क्योंकि वो नहीं चाहता कि मेरी बात शुरू हुई थी I love you से और ख़त्म हो रही है कि मुझे चीज़ें फ्लर्टिंग करने वाले लड़के नापसंद है, तो वो चाहता था कि मैं इस बात को ना बताऊं। ठीक है, फिर वे दोनों उसके बारे में बातें करते हैं और तभी अचानक इशिता उन दोनों की तरफ आ रही होती है। वो दोनों के बारे में बात करते हैं, वो पूछती है पर वो फिर उसे धीरे धीरे बता देता है। फिर इशिता अपने और दोस्तों के साथ उसकी तरफ आ रही होती है, लेकिन वो आर्यन की तरफ मुड़ के भी नहीं देखती, आर्यन की तरफ एक नजर भी नहीं देखती। ठीक है, नजर भी नहीं देखती, वो दुखी हो जाता है। तभी बोझा की नजर अचानक जमीन पर पड़ी हुई एक किताब की ओर जाती है। ठीक है फ्रेंड्स, एक उसकी एक किताब की ओर जाती है कि वहां पर जमीन पे एक किताब पड़ी हुई है, और जब वो किताब उठाता है तो वो किताब इशिता को तो वो किताब इशिता की होती है। ठीक है, वो किताब होती है इशिता की, जो उसके उसे फ्रेंड ने गिफ्ट दी होती है। अब वो ये समझ नहीं पाता कि वो उसने उससे वो किताब जानबूझकर गिरी है, उसने गिराई है या फिर उससे गलती से गिर गई है। ठीक है, फिर आर्यन ठान लेता है कि मैं उसकी बुक उसे ही लौटा कर रहूंगा, कि उसकी बुक उसे मैं ही लौटाऊंगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो आज के चैप्टर में बस इतना ही था। तो फ्रेंड्स अब इसकी रिव्यू की बात की जाए तो फ्रेंड्स हर चैप्टर में ना एक नई थिंग, एक नई चीज देखने को मिल रही है कि कैसे वो उससे बात करी, वो उससे भौचक्का रह गया। फिर अगली बार जब वो उसे मिलती है फिर वो उसे इनडायरेक्टली I love you कहता है कान में जाके कि अब दूसरी लैंग्वेज में। फिर बाद में वो कहते हैं यार मुझे इंटरेस्टेड नहीं है, मुझे ऐसे लड़के पसंद नहीं है जो ऐसे फ्लर्टिंग करते हो वगैरह समथिंग। फिर बाद में जब उसे वो बुक पढ़ी हुई मिलती है, वो बुक एक बेसिकली अगर मैं उस बुक के बारे में बताऊं तो वो एक रोमांटिक टाइप बुक होती है। ठीक है, फिर वो बाद में सोचता है कि अगर उसे ऐसे लड़के पसंद नहीं है तो फिर वो ऐसी बुक रखती क्यों है अपने पास। फिर वो ठान लेता है कि यार इस बुक को तो मैं उसके पास लौटा के रहूंगा, कि उसे समझ भी नहीं आता कि उसने बुक वो जानबूझ के गिराई है या फिर वो बुक उसने गलती से गिरी है। तो हर चैप्टर में एक इंटरेस्ट क्रिएट हो रहा है, एक देखने का मन कर रहा है, सुनने का मन कर रहा है कि आगे क्या होगा, आगे क्या होगा। इशिता वो उससे दोस्ती कर पाएगा नहीं, क्या वो अपने प्यार का इजहार करेगा, अगर वो कर भी रहा है प्यार का इजहार तो क्या उसे वो एक्सेप्ट करेगी बाद में। तो फ्रेंड्स ये सब देखने के लिए है। तो फ्रेंड्स ये ये सब चीजें अब आपको नेक्स्ट चैप्टर में पता लगेगी कि इसके आगे क्या होगा। तो फ्रेंड्स प्लीज मेरी वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.